मैं सौ बार पहले भी बोल चुकी हूँ, एक बार फिर से बोलती हूँ, दो हज़ार तेईस कमबैक का साल है, लेकिन एक कमबैक जिसका हमें सबसे ज्यादा इंतजार है उसका नाम है सलमान खान। एक ऐसा फैन बेस जो तड़प रहा है अपने फेवरेट स्टार की कोई भी ढंग की फिल्म के लिए, फिर देखना असली स्टारडम क्या होता है। मास सिनेमा का जो फैशन है आजकल, उसके रिश्ते में सलमान खान बाप लगते हैं। इनसे मास शुरू होता है, इन पे जाके खत्म भी होगा। लेकिन इस इंतजार के बदले अभी तक हमें मिला क्या? बोलो, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। हम इस कमबैक के सबसे नजदीक आ गए थे क्योंकि जंगल से बाहर निकल के शिकार करने कौन आने वाला था पता है? टाइगर। जी हाँ, वाई आर एफ के स्पाई यूनिवर्स का पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर tiger three फिल्म का छोटा सा कुछ तो मोशन पोस्टर teaser वाला अपडेट बाहर आना था पंद्रह अगस्त को। लोग बोल रहे थे सोशल मीडिया का सर्वर हैंग हो जाएगा, यूट्यूब व्यूज के रिकॉर्ड्स के चिथड़े उड़ जाएंगे और सलमान खान बॉलीवुड को उनकी असली कीमत बताएंगे। सुबह ग्यारह बजे से शुरू हुआ इंतजार रात के ग्यारह बजे में कब बदल गया पता भी नहीं चला, लेकिन अपडेट का यू तक नहीं मिला। क्षण से जो टूटे कोई सपना अब तक सिर्फ सुना था, अब शायद लिरिक्स समझ आ गए होंगे आपको। देखो, अंदर की बात बताऊं आपको, वाई आर एफ जो इस फिल्म के मेकर्स हैं उनके पास टाइगर थ्री का प्रमोशन मैप पूरी तरह रेडी है काफी महीनों से। इवन कुछ टाइम पहले बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे एक फोटो भी वायरल हुआ था जिसमें पंद्रह अगस्त से टाइगर थ्री के प्रमोशन स्टार्ट होंगे साफ लिखा था। अब फिल्म की रिलीज में वैसे भी ज्यादा टाइम बाकी नहीं है, दिवाली दस नवंबर को अगर टाइगर आएगा तो शोर अभी से मचाना पड़ेगा ना बॉस। बट फिर ऐसा हुआ क्या और क्यों कि सलमान खान के फैंस सिर्फ वेट करते रह गए और टाइगर जंगल से बाहर ही नहीं निकला, छुपा बैठा है कहीं। जवाब है डायनासोर। जी हाँ, डायनासोर जिसको हम लोगों ने समझा वो तो मर गया, लेकिन अब वो वापस आया है जंगल पे रूल करने के लिए। इस डायनासोर का नाम है sunny deol, जिन्होंने gadar 2 बना के इतना पैसा छाप दिया जो शायद बॉलीवुड की दस पंद्रह फिल्में एक साथ मिलकर भी नहीं कमा सकती। बिल्कुल सही सुन रहे हो आप, टाइगर थ्री के मोशन पोस्टर teaser के रिलीज ना होने के पीछे gadar 2 एक बड़ी वजह बताई जा रही है। फिल्म।